दोस्तों ये वीडियो आपके एंटरटेनमेंट के लिए होगी कि कृपया इसे दिल पे ना लें और एंजॉय करें। दोस्तों यहाँ पर देखिए जब कैमरा इस सीन को दूर से एंगल से दिखाता है तब अच्छे से दिख रहा है कि इधर shehnaaz gill के बाल हवा में बिल्कुल नहीं उड़ रहे होते हैं, जहाँ पर किसी प्रकार का हवा नहीं चल रहा होता है और ना ही इधर guru randhawa का कोई बाल हवा में हिल रहा होता है। परंतु अगले सीन में कैमरा shehnaaz gill पर जूम करता है तो shehnaaz gill का बाल हवा में झूम रहे होते हैं। भाई साहब कैमरा के जूम करते ही इतनी हवा कैसे चलने लगी। दोस्तों इस सीन में देखिए guru randhawa भाई shehnaaz gill को खुश करने के लिए एक रिंग देता है। दोस्तों देखा जाए shehnaaz gill के हाथ में तो पहले से इतने सारे रिंग्स होती है, तो इनको रिंग देने से क्या फ़ायदा, जहां पर तो ये shehnaaz gill के दोनों हाथ रिंग से भरे होते हैं। भाई अगर देना है तो उसे कुछ ऐसा गिफ्ट दो जो उसके पास नहीं हो।
कितने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं जी।
दोस्तों इस सीन में देखिए guru randhawa भाई के हाथ में जो रिंग होता है वहां पर इस रिंग को फेंकता है नीचे की ओर, और नीचे की ओर देखा जाए तो सिर्फ पानी ही पानी होता है। परंतु अगले सीन में जैसे ही ये रिंग नीचे की ओर गिरता है तब ये बालू पर जाकर गिरता है। पानी कहाँ गया भाई, इतनी जल्दी इतना पानी कहाँ से सूख गया।
जा पूछ क्या।
दोस्तों इस सीन में देखिए जहां पर shehnaaz gill के कपड़े और बाल इतने हवा में झूम रहे होते हैं, परंतु यहां पर जो तार के पेड़ लगे होते हैं तो भाई एक पत्ता भी नहीं हिल रहा होता है। तो भाई ये कैसी हवा है जो सिर्फ shehnaaz gill को लग रही है और पेड़ों को इसका बिल्कुल भी कोई असर नहीं हो रहा है।
नहीं नहीं नहीं, नहीं साळुंखे यहाँ कुछ तो गड़बड़ है, जरूर कोई ना कोई गड़बड़।
दोस्तों इस सीन में देखिए यहाँ पर जब guru randhawa और ये shehnaaz gill दोनों रोमांस कर रहे होते हैं तब अच्छे से दिख रहा है कि इसके पीछे जो पत्थर पड़े होते हैं उसका कलर थोड़ा ब्राउन होता है, परंतु बाद में जब guru randhawa वहां पर अकेले आते हैं तब वहां के पत्थर का रंग काला हो जाता है। भाई साहब इतना जल्दी ये काला कैसे हो गया।
जनता को आप मूर्ख समझना बंद कर दीजिए। इस प्रकार की बचकाना बातें किसी के गले नहीं उतरती, लोग मजाक उड़ाते हैं।
दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। ये वीडियो आपके एंटरटेनमेंट के लिए होगी तो किस पैसे दिल पे ना लें। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।